नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में कोरोना को लेकर। बिहार समेत पूरे देश में इन दिनों मौसम का मिजाज पूरी तरीके से बदला हुआ है। ऐसे में देश में एक और बदलाव देखने को मिल रहा है। बता दें कि बिहार समेत देश में कोरोना के मामलों में ज़बरदस्त बढ़ोतरी देखी गई है। अगर हम देश की बात कर लें तो पिछले एक दिन में कोरोना संक्रमण के नए मरीजों की संख्या 14,506 दर्ज की गई है। इधर केंद्रीय स्वास्थ्य संगठन की तरफ से जारी आंकड़ों के अनुसार 99,602 मरीजों इलाजरत हैं। वर्तमान में बुधवार की सुबह जारी किए गए आंकड़ों में यह बताया गया है कि पिछले 24 घंटे में इस बीमारी से 30 लोगों की जान चली गई है। देश का स्वास्थ्य मंत्रालय यह बता रहा है कि उपचाराधीन मरीजों की संख्या संक्रमण के कुल मामले का 0.23% है, जबकि ठीक होकर घर जाने वाले मरीजों की संख्या 98.56% है। अगर हम बिहार में कोरोना की बात कर लें तो प्रदेश में पिछले कई दिनों से कोरोना मरीजों की संख्या 100 से पार हो जा रही है। मंगलवार को स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी आंकड़ों को देखें तो उसमें यह बताया गया है कि 211 नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। गया के ANMCH में कोरोना से एक युवक की जान चली गई। यह भी बताया जा रहा है कि यह मौत इस साल में कोरोना की पहली मौत है। अगर हम बिहार में वर्तमान में एक्टिव मरीजों की संख्या को देखें तो यह आंकड़ा 885 है। मंगलवार के जारी आंकड़े में सबसे पहले कोरोना के आंकड़ों को अगर हम देखें तो उसमें प्रदेश में 100 से ज़्यादा मरीजों की पुष्टि होती रही है, लेकिन मंगलवार को राजधानी पटना में अकेले 124 नए मरीजों की पुष्टि हुई। अगर हम जिले के हिसाब से देखें तो अरवल में 1, बांका में 8, भागलपुर में 10, दरभंगा में 5, ईस्ट चंपारण में 2, गया में 1, जहानाबाद में 2, कैमूर में 1, कटिहार में 1, किशनगंज में 2, मधुबनी में 5, मुंगेर में 6, मुजफ्फरपुर में 13, नालंदा में 1, पूर्णिया में 1, रोहतास में 11, सहरसा में 3 केस मिले हैं। इसके अलावा समस्तीपुर में 1, सारण में 1, शिवहर में 1, सिवान में 1, सुपौल में 1 केस दर्ज किए गए हैं। दूसरे राज्यों से कलेक्ट सैंपल में 9 लोगों की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव पाई गई है। अगर हम बिहार में पिछले कुछ दिनों के आंकड़ों को देखें तो 24 जून को 156 नए मरीजों की पुष्टि हुई, 25 जून को 155, 26 जून को 142, 27 जून को 133 और 28 जून को तो यह आंकड़ा 200 के पार यानी कि 211 नए मरीजों की पुष्टि हो गई। अगर हम राजधानी पटना की ही बात कर लें तो पटना में मरीजों की संख्या यानी कि एक्टिव मरीजों की संख्या 220 हो गई है। इसमें से 14 मरीज अस्पताल में भर्ती हैं, जबकि 206 लोग होम आइसोलेशन पर घर में ही हैं। बताया जा रहा है कि 21 जून के बाद से प्रदेश में कोरोना के मामलों में तेज़ी देखी जा रही है, यानी कि बढ़ोतरी देखी गई है। पिछले 24 घंटे के आंकड़ों के अनुसार पटना मेडिकल कॉलेज में 15 संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई, तो वहीं 2 स्वास्थ्यकर्मी भी इसमें संक्रमित पाए गए हैं। ऐसे में अब एक बार फिर से लोगों को सतर्क होने की ज़रूरत है। कोरोना गाइडलाइन नियमों का पालन करना चाहिए। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी गाइडलाइन में यह बताया गया है कि 2 गज दूरी मास्क है जरूरी के नियम को पालन करें, हाथ में सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, मास्क का जरूर इस्तेमाल करें, भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से बचें। ये वो तरीके हैं जिससे कोरोना संक्रमित होने से बचा जा सकता है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए हमें सतर्क होने की ज़रूरत है, क्योंकि पिछले 2-3 वेव का अगर हम आंकड़े देख लें, क्योंकि अब जो बात कही जा रही है वो चौथे वेव की बात कही जा रही है। जिस तरह से कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है, ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि क्या यह कोरोना के चौथी लहर की आहट है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।